Govind Singh Dotasra मेरे साथ हैं।
1100 किलोमीटर सड़कें आज तक के इतिहास में 70 साल में किसी स्टेट में किसी विधानसभा क्षेत्र में नहीं मिली। ईडी भी दो साल से जांच कर रही है। अगर मेरे खिलाफ किसी तरह का कोई सबूत होता तो क्या ये आचार संहिता से पहले मेरे को छोड़ दे?
Ashok Gehlot चेहरा नहीं है मुख्यमंत्री,
नहीं, मैं कह रहा हूँ आज तो मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ही है, मैं प्रदेश अध्यक्ष हूँ, Sachin Pilot मेरे से पहले प्रदेश अध्यक्ष थे, डिप्टी CM भी रहे हुए हैं, भंवर जितेंद्र सिंह जी जनरल सेक्रेटरी हैं, मोहन प्रकाश जी भी हैं, सीपी जोशी जी स्पीकर है, हरीश चौधरी जी भी सीडब्ल्यूसी मेंबर हैं।
ये सारे लोग रेस में होंगे आप ही कह रहे हैं।
नहीं, रेस की बात नहीं कह रहा।
डिज़ाइन बॉक्स के नरेश अरोड़ा जी के साथ आपका विवाद हो गया था क्योंकि ऐसा आरोप उन पर था कि वो पीआर कंपनी है और वो मुख्यमंत्री के पीआर पर ज़्यादा जोर दे रहे थे बजाय कांग्रेस पार्टी संगठन और कांग्रेस से जुड़े दूसरे नेताओं के। Rajasthan के सीकर ज़िले के लक्ष्मणगढ़ में हूँ और यहाँ से कांग्रेस प्रत्याशी Govind Singh Dotasra मेरे साथ हैं। उनकी एक पहचान ये है कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, दूसरी पहचान ये कि इसी सीट से तीन बार के विधायक हैं। सुभाष महरिया उनके खिलाफ इस बार भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं, जो भाजपा के सांसद रहे हैं। केंद्र की सरकार में जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी उसमें मंत्री भी थे। पहले आपसे शुरुआत इससे, अभी मैं आपकी रैली पूरी देख के आया, पीछे रैली में शामिल लोग बैठे भी हैं। आ, आपके डांस की बड़ी चर्चा है आजकल, जब आप चुनाव प्रचार में आते हैं झूमते हुए, ताली बजाते हुए, ये कुछ नया प्रयोग कर रहे हैं?
देखिए, लोकतंत्र का पर्व है और लोकतंत्र के पर्व को खुशी के साथ मनाना चाहिए, क्योंकि मतदान, मत का दान, और उससे सरकारें बनती हैं, जनप्रतिनिधि बनते हैं, विकास के काम होते हैं, विकास होता है। तो मैं समझता हूं कि इसको खुशी खुशी मनाना चाहिए। उदासी किस बात की? उदासी मायूसी उसके होती है जो काम नहीं करता है, जनता के ए, ए, काम नहीं आता है, कभी मिलता नहीं है, सुख दुख में भागीदार नहीं बनता है, उनका मान सम्मान नहीं करता है, उसके उदासी आती है। हमारे किस बात की उदासी? तीन बार, पहली बार चौंतीस वोटों से जीताया, दूसरी बार यही सुभाष महरिया जी थे मेरे सामने बीजेपी से ग्यारह हज़ार से जीताया, फिर साढ़े बाईस हज़ार से जीताया, और अब चौवालीस से ऊपर लोग ले जा रहे हैं।
हम्म
तो आप समझ सकते हो कि मैं खुशी के साथ इंजॉय करता हूं, क्योंकि जनता का मैंने काम किया, इसलिए मेरा कॉन्फिडेंस लेवल है वो एक सौ एक परसेंट है, मतलब सौ से ऊपर जा रहा है कॉन्फिडेंस लेवल।
हम्म।
क्योंकि ज, जी जी जी।
एक सवाल इसमें छोटा सा बीच में कि भारतीय जनता पार्टी के कई बार यहाँ पे दो प्रत्याशी होते थे, मतलब वो किसी और पार्टी से या निर्दलीय होते थे, दिनेश जोशी चुनाव लड़ जाते थे, कुछ वोट भी कट जाते थे। इस बार जो है जोशी जी समर्थन दे रहे हैं सुभाष महरिया को, इससे जो भाजपा का वोट है वो कम से कम एकजुट हो गया है, उससे थोड़ी सी लड़ाई हो रही है क्या?
देखिए, पहल, पहली बात तो दो बीजेपी के कभी नहीं रहे, कांग्रेस के बागी थे वो।
मतलब
पहले चेयरमैन कांग्रेस के थे दिनेश जोशी जी, तो वो बीजेपी के बागी बाद में बीजेपी में आए, फिर वापस चले गए, तो उनका कोई दल से कोई ज़्यादा वास्ता नहीं रहा है, एक बात।
जी जी।
दूसरी बात, वो किस बिना पे वोट दिला रहे हैं? जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी थी 2013 में, ये सुभाष जी महरिया जीते थे, केंद्र के मंत्री रहे हुए थे, इतने बड़े लीडर थे। पाँच साल में वसुंधरा राजे की सरकार में वो काम कराते लोगों के, एक हैंडपंप नहीं खुदाया हुआ, एक स्कूल नहीं खोली हुई, एक किलोमीटर सड़क नहीं बनाई हुई। वो तो जिस दिन हार जाते हैं स्विच ऑफ कर लेते हैं, पाँच साल बाद में चार महीने पहले आते हैं, फिर बाल्टी बदल लेते हैं, फिर वो कांग्रेस में आ गए। 2019 में एमपी का चुनाव लड़ा उन्होंने कांग्रेस से, कांग्रेस से लड़ा, कांग्रेस की सरकार है। अगर एक किलोमीटर सड़क बनाई तो बता दो, एक कमरा बनाया हो तो बता दो, एक आदमी का ट्रांसफर कराया, व्यक्तिगत काम कराया तो बता दो, एक सब सेंटर खोला तो बता दो। तो दस साल से वो केवल वोट ही ले रहे हैं। कभी निर्दलीय सिलेंडर के चिन्ह के ऊपर वोट ले लेते हैं, कभी बीजेपी से ले लेते हैं, कभी कांग्रेस से ले लेते हैं, और लेने के बाद में हार जाते हैं, फिर काम नहीं करते। जब ये तीन बार जीते थे ना, तब भी इन्होंने कोई काम नहीं कराया, काम नहीं कराया, इसीलिए तो चार बार हारना पड़ा। ये पांचवी बार हार रहे हैं। ये
ठीक है। आ, आप 1900 करोड़ का बार बार जिक्र कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मैंने 1900 करोड़ का यहाँ अपने यहाँ काम कराया है। मैं सर चूंकि बाहर से आया हूँ और अभी आपकी पूरी विधानसभा मैंने नहीं घूमी है, पर वो पर्चा मैंने देखा जो आप बांट रहे हैं। आ, जब हम कोटा जाते हैं तो शांति धारीवाल ने जो काम कराया है वो दिखता है, बहुत शहर में दिखता है, रिवर फ्रंट और तमाम चीज़ें। यहाँ पे अभी उस तरह से दिखता नहीं है।
वो शहर है इतना सा, ये सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी है क्षेत्रफल के हिसाब से। यहाँ नवलगढ़ की रेलवे पट, पटरियों से चलती है और डीडवाना के टच होती है। कम से कम 115 किलोमीटर का कवर होता है। 1100 किलोमीटर सड़कें बनाई हैं स्टेट फंड से। 1100 किलोमीटर सड़कें आज तक के इतिहास में 70 साल में किसी स्टेट में किसी विधानसभा क्षेत्र में नहीं मिली। 630 कमरे बने स्कूलों में, 300 सवा तीन सौ स्कूल है, एक भी स्कूल को अछूता नहीं छोड़ा, आप किसी से पूछ लीजिए। 28 करोड़ रुपए मंदिरों में लगाए हैं, सरकारी मंदिर नहीं, प्राइवेट गांव के अंदर जो गोगा जी का, बालाजी का, भैरू जी का, माता जी का, ज्वाला माता का जो मंदिर थे उनमें सब में सरकार के पैसे लगाए हैं। पीएचसी, सीएचसी, डिस्ट्रिक्ट का हॉस्पिटल बन रहा है, नेचर पार्क बन रहा है, कॉलेजें खुली हैं, एक ग्राम पंचायत मुख्यालय नेचवा, वहाँ पर एसडीएम, तहसीलदार, पंचायत समिति का विकास अधिकारी और प्रधान बैठता है। तो विकास शहर में इतना सा होता है। आप मेरे शहर को देख लीजिए, सीवरेज पूरी हो गई, जबकि सीकर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, संभाग हो गया अब तो। संभाग में 40% लोगों को सीवरेज का लाभ है, यहाँ 100% कवर्ड है, 100%। नई नगर पालिका क्रमोन्नत होकर के नगर पालिका का नया बिल्डिंग बन रहा है, चारों तरफ गेट बन गए हैं, मंदिरों में पैसे लग रहे हैं, विकास है। तो ये लंबा एरिया है, इसलिए वो रिवर फ्रंट वो तो जमीन बेच के बनाए उन्होंने, यूआईटी से जमीन बेच के और यूआईटी ने डेवलप किया वो डेवलपमेंट मैं लाया हूँ राज्य सरकार से। मैंने सीकर को संभाग बनवा दिया मुख्यमंत्री जी से निवेदन करके। सीकर, चूरू, झुंझुनू, इनका एक सीकर हेडक्वार्टर होगा और सीकर संभाग बन गया। तो काम कराया, इसलिए लोग बाग खुशियां मना रहे हैं।
एक बड़ी चर्चा इस बात की दिल्ली तक रही कि आपके परिवार पर, आपके पुत्रों को ईडी का सम्मन आया, छापा भी पड़ा। मैं जब यहाँ आया तो लोग कह रहे थे कि शायद Govind Singh Dotasra जी का चुनाव टक्कर का होता, लेकिन ईडी के आने के बाद उनका चुनाव अब आसान हो गया है क्योंकि अब उनको सहानुभूति मिल रही है।
देखिए, ये जो जो भी कार्रवाई हुई है, मैं पूछना चाहता हूं कि ढाई साल से पहले एफआईआर है मेरे खिलाफ नहीं, ढाई साल से एफआईआर है, 200 लोग जेल में हैं। Rajasthan की सरकार ने भी, एसओजी ने भी जांच की, ईडी भी दो साल से जांच कर रही है। अगर मेरे खिलाफ किसी तरह का कोई सबूत होता तो क्या ये आचार संहिता से पहले मेरे को छोड़ते? क्या फिर भी मेरे यहाँ आए तो क्या मेरे से सवाल किया? मेरे से कोई सवाल नहीं, मेरे बेटे से पेपर लीक का कोई सवाल नहीं। तो फिर मेरे समझ के बाहर की बात है, ये राजनीतिक रेड थी एक माहौल बनाने के लिए कि भाई इस तरीके से माहौल बना दो जिससे ये साबित करने की कुचेष्टा करें हम लोग, बीजेपी के लोग, कि साहब देखो बेईमान लोग थे, पेपर लीक में ईडी आई है, ईडी आई है तो बेईमानी हुई होगी। ईडी सब जगह जाती है, सीबीआई जाती है, इनकम टैक्स जाता है, तो क्या सब जगह ही चोरियां मिलती हैं क्या? अगर चोरियां मिलती तो गोविंद डोटासरा यहाँ चुनाव प्रचार करते थोड़ी मिलता।
फायदा मिल रहा है उसका।
अब फायदा तो जनता है, क्योंकि मेरे को जानती है। मैंने जिंदगी में किसी से एक नई बोनी का रुपया होता है ना, बोनी का रुपया, वो ठेकेदार, तहसीलदार, थानेदार, किसी से नहीं लिया, चाय नहीं पी किसी की, ईमानदारी के साथ सेवा करता हूँ। तो ये सब लोग मेरे को जानते हैं कि ये खरा सोना है। जब खरे सोने को जानते हैं तो उसके ऊपर किसी तरह की इस तरह की साजिश होती है तो फिर जनता का खून खोलता है। और जनता दस हजार लोग आ गए थे उस दिन। मैंने हाथ जोड़ के कहा कि इनको अपना काम करने दो, ये आए हैं, ये सरकारी एजेंसी है, सरकार का काम कर रहे हैं, ये मुझे कुछ पूछेंगे मैं जवाब दूंगा, मेरे बेटों को, परिवार को पूछेंगे मैं जवाब दूंगा, जो ये मांगेंगे मैं दूंगा। अगर मैं दोषी हुआ तो जेल में जाने को तैयार हूँ, अगर मैं दोषी नहीं हूँ तो फिर दिक्कत कहाँ है। इसलिए मैंने शांति से कार्रवाई करवाई कि जो उनको कार्रवाई करनी थी वो कर लो, कोई दिक्कत नहीं।
जी। अब एक बात ये बताइए कि कांग्रेस ये चुनाव अगर जीतती है, सोच समझ के सवाल मैं पूछ रहा हूँ, तो मुख्यमंत्री का प्रत्याशी कौन, मुख्यमंत्री कौन बनेगा?
हाँ, मुख्यमंत्री तो पार्टी आलाकमान ने बहुत क्लियर कर दिया कि सरकार बनने, एमएलए जीतने के बाद में, 101 एमएलए आने के बाद में पार्टी हाईकमान राय लेगा और राय लेकर के हर वर्ष, हर पाँच साल की भांति फिर पार्टी आलाकमान फैसला करेगा, वही मुख्यमंत्री बनेगा।
Ashok Gehlot चेहरा नहीं है मुख्यमंत्री?
नहीं, मैं कह रहा हूँ आज तो मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ही है, मैं प्रदेश अध्यक्ष हूँ, Sachin Pilot मेरे से पहले प्रदेश अध्यक्ष थे, डिप्टी CM भी रहे हुए हैं, भंवर जितेंद्र सिंह जी जनरल सेक्रेटरी है, मोहन प्रकाश जी भी है, सीपी जोशी जी स्पीकर है, हरीश चौधरी जी भी सी डब्ल्यू सी मेंबर हैं।
ये सारे लोग रेस में होंगे, आप ये कह रहे
नहीं, रेस की बात नहीं कह रहा, बहुत चेहरे हैं हमारे पास में, इनकी तरह नहीं, इनकी तरह नहीं है कि वसुंधरा जी को पहले एक पूर्व मुख्यमंत्री लगा दिया होर्डिंग पे और फिर केवल एमएलए लगा दिया, और जो स्थितियां बनी वो आप सबके सामने। हमारी पार्टी में पार्टी आला कमान हर, हर बार एक ही बात करती है कि पहले चुनाव लड़ते हैं, उसके बाद में सब सामूहिक रूप से चुनाव लड़ते हैं, फिर जो एमएलए की राय बनती है वो पार्टी आला कमान फिर फैसला करता है, वो मुख्यमंत्री होता है और हम उसको मानते हैं।
हैं। एक बात जयपुर के पत्रकार थोड़ी दबी जुबान में कहते हैं कि आपके प्रदेश अध्यक्ष के कार्यकाल में आ, सरकार भी Ashok Gehlot चला रहे थे और संगठन में भी उनका दखल थोड़ा ज़्यादा था।
मुख्यमंत्री होता है तो मुख्यमंत्री तो होता ही है, उससे राय मशवरा लिया जाता है, लेकिन संगठन में कभी भी मुख्यमंत्री जी ने हस्तक्षेप नहीं किया, एक भी पदाधिकारी के लिए सिफारिश नहीं की, एक भी पंचायत राज नगर पालिका में टिकट के लिए सिफारिश नहीं की। ये मैं कैमरे के ऊपर बोल रहा हूँ। हमेशा उन्होंने संगठन को तवज्जो दिया और मैंने सरकार की जम करके, जम करके जो योजनाएं हैं उसका खूब प्रचार प्रसार किया। हमने साथ मिलकर के और पूरे सब जिलों के अंदर सरकार की योजनाओं को बताया, संगठन को किस प्रकार से चुस्त दुरुस्त किया जा सकता है, कैसे संगठन को सक्रिय किया जा सकता है, वो काम किया, मिलके हमने काम किया है और ये सारा पूरा Rajasthan जानता है।
ठीक है, मिलके काम किया। Ashok Gehlot जी ने एक बार हमारे ही Lallantop के एक इंटरव्यू में कहा था कि हाँ, उन तक ऐसी कुछ शिकायतें आई हैं, तब प्रत्याशी घोषित नहीं हुए थे, कि कुछ विधायकों से स्थानीय स्तर पर शायद नाराज़गी के स्वर हैं। तो उन्होंने कहा था कि इसका नोटिस करेंगे, तो बहुत लोगों ने ये अंदाज़ा लगाया कि बड़े स्तर पर शायद टिकट काटे जाएं। लगभग डेढ़ सौ तो लगभग पुराने ही चेहरे हैं, काटे नहीं गए टिकट।
कि ये टिकट, टिकट क्या है, स्क्रीनिंग कमेटी होती है, तीन व्यक्तियों की, गोगोई साहब के नेतृत्व में थी, प्रभारी थे सीपी जोशी जी थे, Sachin Pilot जी थे, Ashok Gehlot जी थे, मैं था, तीन सह प्रभारी थे, सबने मिलकर के जो सर्वे एजेंसियां थी, चार पांच तरह की सर्वे एजेंसियां थी, उन्होंने जो राय दी और उनका जो फीडबैक आया, हम सब ने चर्चा की और सबने यूनानिमसली निर्णय करके सामूहिक निर्णय के साथ में टिकटें बांटी हैं।
ठीक है, प्रचार प्रसार की आप बात कर रहे थे, डिज़ाइन बॉक्स के नरेश अरोड़ा जी के साथ आपका विवाद हो गया था क्योंकि ऐसा आरोप उन पर था कि आ, वो पीआर कंपनी है और वो मुख्यमंत्री के पीआर पर ज़्यादा जोर दे रहे थे बजाय कांग्रेस पार्टी संगठन और कांग्रेस से जुड़े दूसरे नेताओं के।
नहीं, देखिए, जब सरकार होती है, आचार संहिता नहीं लगती तब तक सरकार की योजनाएं भी होती है, उसका भी प्रचार प्रसार किया जाता है।
और जब आचार संहिता लग जाती है उसके बाद में संगठन के बैनर के ऊपर सारा काम किया जाता है। और ये हो ही रहे, विवाद वाली कोई बात नहीं है। बात ये होती है कि किसी बात पे आप सहमत हो या सहमत नहीं हो, तो सहमति और असहमति का तो अधिकार सबके पास सुरक्षित रहता है। आप सवाल पूछ रहे हैं, जरूरी नहीं मैं हर सवाल का जवाब जैसा आप चाहो वैसे दूं, और जरूरी भी नहीं है कि मैं हर सवाल का जवाब दूं।
बिल्कुल।
तो ये मेरा अधिकार है, पूछना आपका अधिकार है।
जी।
तो ऐसी कोई भी बात नहीं थी और आराम से हम सब लोग, अब एआईसीसी ने जो है वो आ, उनको काम के लिए कहा है तो वो पार्टी का काम भी कर रहे हैं। पहले सरकार को भी सजेशन देते थे तो सरकार का भी काम देखते थे, तो कोई विवाद वाली बात है नहीं।
ठीक है। एक आखिरी चीज़ और कि राजेंद्र राठौड़ हैं भारतीय जनता पार्टी, आपके पड़ोस की चूरू की तारानगर सीट से लड़ते हैं, उनसे कुछ विशेष प्रेम है क्या? आप मतलब आप दोनों एक दूसरे को पर तंज, लतीफ़, चुटकुले, मजाक, टिप्पणियां करते ही रहते हैं।
नहीं नहीं, वो तो क्या है, देखो राजेंद्र जी राठौड़ सीनियर नेता हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन वो क्या है कि जो चुनाव जीतते हैं ना, उसके बाद में काम नहीं करते हैं वो, और काम नहीं करते हैं, केवल तिकड़म से जीतते आए हैं। अब की बार हमने कहा कि आप चुनाव चूरू से नहीं लड़ोगे, लड़ोगे तो हंड्रेड परसेंट हारोगे, और ये चैलेंज दे करके कह दिया, और वो चैलेंज को स्वीकार नहीं कर पाए, भगोड़े हो गए, तारा तारानगर चले गए। तारानगर में लोगों ने कहा ये वही व्यक्ति है जो बीच में पहले पाँच साल यहाँ से चुनाव लड़ा था, इसने काम नहीं किया, काम नहीं किया तो अब जनता उनको एक्सेप्ट नहीं कर रही है। बाकी ऐसा कोई नहीं है, कोई व्यक्तिगत टसल नहीं है। उन्होंने मेरे लिए
नहीं, ये कहीं इस वजह से तो नहीं कि वो बार बार उस मुद्दे को उठाते हैं 2018 वाला, जब आप शिक्षा मंत्री थे तो आरपीएससी और आरएएस में आपकी बहू और बहू के भाई बहन का सिलेक्शन हो गया था, तो उन्होंने कहा कि ये भेदभावपूर्ण तरीके से हुआ।
नहीं नहीं, देखिए ये 2016 में मेरा बेटा सेलेक्ट हुआ था। 2016 में राजेंद्र राठौड़ मंत्री थे, वसुंधरा जी की सरकार थी। एक बात, 2016 में ही मेरी बहू का सिलेक्शन हुआ था, जब हम हमारी पहचान भी नहीं थी। 2019 में हमने संबंध किया है। 2019 के बाद में वो मेरी बहू है, उससे पहले हम जानते तक नहीं थे कि उसका भी आरएएस में सिलेक्शन हुआ है क्या। उसका सिलेक्शन हुआ है, उसके भाई का हुआ, उसकी बहन का हुआ। अगर उसके पिताजी जिला शिक्षा अधिकारी से डीडी हैं, उनकी मदर जो है वो टीचर है, आज से पचास साल पहले उनके पिताजी पढ़े हैं, फौज में थे उनके दादाजी। अगर वो डीयू दिल्ली यूनिवर्सिटी में रैंक इकोनॉमिक्स में नंबर वन रैंक आता है तो क्या वो आरएएस नहीं बन सकता? वो तहसीलदार बना
उसमें सवाल ये थे कि तीन भाई बहन हैं, तीनों के 80 नंबर कैसे हैं?
तो क्यों नहीं है? अस्सी नंबर वो तो देने वाले सोचे, एक आदमी ने इंटरव्यू थोड़ी लिया है, अलग अलग लोगों ने इंटरव्यू लिया है। और मेरे बेटे का और इनके बेटे का तो जो बीजेपी के समय जो मेंबर थे, मैं नाम डिस्क्लोज नहीं करूंगा, उन्होंने इंटरव्यू लिया है। बीजेपी के समय में नियुक्त राजेंद्र जी राठौड़ के बहुत खास उन्होंने लिया है। तो बहुतों के आए हैं, साढ़े तीन सौ लोगों के अस्सी नंबर हैं, तो क्या मेरे बेटे के अलग से आए हैं क्या? सौ में से सौ दे देते और के सत्तर देते तब तो समझ में आता, तो दे नहीं सकते क्या? ये व्यक्तिगत द्वेषता की बात है, बदनाम करने की बात है। क्या किसान का बेटा आरएस नहीं बन सकता? जरूरी है क्या ठेकेदारी करे, बजरी में ठेकेदारी करे, टोल में ठेकेदारी करे, कोई जरूरी थोड़ी है। अब राजेंद्र जी राठौड़ के बजरी वालों से, टोल वालों से मित्रता है तो वो तो टोल के ठेके दे देते थे, मेरी तो दोस्ती है नहीं। मैंने तो बेटे को कहा कि पढ़ो और आ, पास हो और नौकरी करो। अब वो नौकरी करके अकाउंट्स में बन गया तो किसी को क्या तकलीफ हो सकती है? और खुली खुली बात है, उनकी सरकारें थी, जांच करा लेते, कौन मना कर रहा है आप बताइए। तो ये तो व्यक्तिगत द्वेषता की बातें हैं, एक बदनाम करने की बात है। किसान को हमको ये लोग पसंद नहीं करते, इसीलिए उनको वहां तारानगर में भी हार का मुंह देखना पड़ रहा है।
Sachin Pilot टोंक विधानसभा से चुनाव लड़ रहे हैं, कैसा जा रहा है उनका चुनाव?
बहुत अच्छा है, वो तो हंड्रेड परसेंट जीतेंगे। पहले वाले मार्जिन को क्रॉस कर जाए तो कोई बड़ी बात नहीं, समस्याएं कुछ थी नहीं राजनीति में, तो ये तो रहता ही है कि मैं इस पद पे काम करूं, मैं इस पद पे काम करूं, मैं और ऊपर का पद ले, तो ये तो सब में ही रहता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
अब जो सारी समस्याएं थी सुलझ गई हैं।
लेकिन मतभेद हो सकते हैं, मनभेद नहीं थे और अब मतभेद भी नहीं है। हम सब यूनाइट होकर के चुनाव लड़ रहे हैं खड़गे साहब के और राहुल जी के नेतृत्व में।
एक ईमानदार आकलन आपका, आपके हिसाब से, मुझे मालूम है आप ये कहेंगे कि कांग्रेस जीत रही है, लेकिन कितनी सीटें आपको लग रहा है, कितने प्रतिशत वोट हो रहे हैं?
देखिए, हम लोग ऐसे आंकड़े नहीं बनाते, इसलिए आंकड़े इसलिए जरूरत नहीं है कि ये जनता का फैसला है। लेकिन जो जनता का रुझान लग रहा है, जनता का जो उत्साह है, जनता में जो सरकार की लोकप्रियता की बात है, वो कहीं भी आप चाय की दुकान पे बैठिए बात कर लीजिए, कहीं बस में बात कर लीजिए, कहीं ट्रेन में बात कर लीजिए, गांव के चौपाल में गट्टे पे बैठे हुए बात कर लीजिए, वो सभी कह रहे हैं कि गहलोत साहब ने बहुत अच्छे मुख्यमंत्री के रूप में अच्छी योजनाएं लाए, सत्रह सत्रह गारंटियां दे रहे हैं। तो लोगों में यह है कि कांग्रेस की सरकार आएगी तभी अच्छा भला होगा, विकास होगा। मोदी जी तो मन की बात करते हैं, लोगों को काम की बात चाहिए, काम की बात Ashok Gehlot जी और कांग्रेस की सरकार कर रही है, तो काम जीतेगा, मन नहीं जीतेगा।
पिछले चार बार से वैसे हर बार सरकार बदल रही है, वो ट्रेंड जो है वो थोड़ा तो मन में कंसर्न रहता है उसका।
वो तो टूट जाएगा। नहीं नहीं टूट जाएगा, क्योंकि अब की बार लोगों ने ये कहा कि जब जब भी सरकारें बदली हैं तब तब हमारा ही नुकसान हुआ है, जनता का नुकसान हुआ है। जो योजनाएं, अच्छी योजनाएं हैं, अच्छे बजट का जो लगना वो बंद हो गया था, इसलिए अभी लोग कांग्रेस को वोट देंगे।
चलिए सर, बहुत शुक्रिया आपने समय दिया। ये थे Govind Singh Dotasra, लक्ष्मणगढ़ से कांग्रेस प्रत्याशी और Rajasthan के प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष। देखते रहिए The Lallantop.